Hello guys, welcome to Medha IAS Haldwani. So guys, last lecture में हम लोग अलंकार को कवर कर रहे थे। तो अलंकार में हम लोग शब्दालंकार, शब्दालंकार के पांच भेद होते हैं। तो पहला अनुप्रास अलंकार और अनुप्रास अलंकार के पांचों भेदों को कवर कर चुके थे। तो ये ट्रिक बेस जो है अलंकार आपको पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। तो इसमें जो है समझने वाली जो बातें हैं उनको ध्यान में देना है आपको। उसके बाद आप स्वयं अभ्यास करेंगे तो बहुत आसान आपको लगने वाला है। बहुत आसानी से पूरा हिंदी को हम कंप्लीट ट्रिक बेस पढ़ेंगे। एक ही हिंदी नहीं और भी सब्जेक्ट को हम ट्रिक बेस कवर करेंगे, ठीक है। तो इसमें बात करते हैं गाइस यमक अलंकार की। तो जहाँ एक शब्द दो या दो से अधिक बार आए किंतु प्रत्येक शब्द का अर्थ अलग अलग हो उसे यमक अलंकार कहते हैं। फिर से ध्यान दीजिएगा, जहाँ एक शब्द दो या दो से अधिक बार आएगा लेकिन प्रत्येक शब्द का अर्थ अलग अलग होगा दोनों जगह, तो उसे यमक अलंकार कहते हैं। उदाहरण देखिए, फिर समझिए। तीन बेर खाती है वो तीन बेर खाती है, अर्थात एक बेर का मतलब है फल, दूसरे का अर्थ है बार। ये भोजपुरी भाषा में बेर बोला जाता है बार को, ठीक है। तो ये इसको समझना है आपको थोड़ा सा, तो समझ गए होंगे बहुत आसानी से, एक ही उदाहरण से आप समझ गए होंगे यमक अलंकार को, ठीक है। आगे बात करते हैं, कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय या खाए बोराय जगवा पाए बोराय। सो गाइस ये जो है हम बहुत पहले से हिंदी में पढ़ते हुए आ रहे हैं। तो एक कनक का अर्थ होता है सोना, दूसरे का धतुरा। तो परिभाषा से ही आप यहाँ पर समझ गए होंगे यमक अलंकार, अब आप इसे भूलेंगे नहीं, ठीक है। एक इसमें हो क्या रहा है, एक को पाने से जग बावला यानी कि खुशी से पागल हो जाता है, तो वहीं दूसरे को उसे खाने से वो क्या होता है, जग बावला हो जाता है। तो गाइस ये यमक अलंकार का उदाहरण था। देखिए सबसे बड़ी दिक्कत कहाँ पर आती है ज़्यादातर बच्चों को कि इसका अर्थ स्पष्टीकरण नहीं आता है। तो अर्थ स्पष्टीकरण से यहाँ पर हमने अलंकार से कोई ज़्यादा मतलब नहीं रखा है, विशेषकर यहाँ पर हम लोग जो है ट्रिक पे काम कर रहे हैं, ठीक है। तो आज बात करेंगे अगला जो है आप श्लेष अलंकार की। श्लेष का अर्थ होता है गाइस चिपका हुआ, श्लेष मतलब चिपका हुआ। पूरा ट्रिक बेस है, समझना आपको पड़ेगा। बार बार देखिए वीडियो को, एक बार में समझ में नहीं आता, दूसरी बार जरूर देखिए उसे, तब जाके आप अपने डाउट को क्लियर कर पाएंगे। जब एक पंक्ति में एक ही शब्द के अनेक अर्थ होते हैं तब वहाँ श्लेष अलंकार होता है। अर्थ से ही समझ में आ गया चिपका हुआ। एक ही शब्द के अनेक अर्थ होंगे एक ही पंक्ति में तो श्लेष अलंकार होगा। जैसे चरण धरत चिंता करत भावत नींद न सोर, सुबरन को ढूंढत फिरत कभी कामी और चोर, ठीक है। तो यहाँ पर जो है गाइस जो सुबरन है ना, सुबरन के जो हैं बहुत सारे आ, आ, जो है अर्थ निकलते हैं। कवि के लिए सुंदर वर्ण है सुबरन का मतलब, कामी के लिए जो आशिक है उसके लिए सुंदर स्त्री से मतलब है सुवर्ण। चोर अगर है तो उसके लिए चोर के लिए जो है सुवर्ण का अर्थ है सोना। तो एक ही शब्द में बहुत सारे अर्थ चिपके होंगे, तो ये श्लेष अलंकार। श्लेष का अर्थ ही क्या होता है? चिपका हुआ। आगे दूसरा उदाहरण, रहीमन पानी राखियो बिन पानी सब सून, पानी गए ना उबरे मोती मानस चून। जो पानी है, इस पानी के लिए भी यहाँ पर एक तो जो है आ, चमक की बात हो रही है, मोती के चमक की बात हो रही है, जो जोहार होगा, प्रतिष्ठा की बात हो रही है मानस, और जल चून, ठीक है, तो चून यानी कि जल की बात यहाँ पर हो रही है। श्लेष अलंकार के भी दो भेद होते हैं, श्लेष शब्द श्लेष जिसका कई अर्थ निकलता है, अर्थ श्लेष शब्द का अर्थ एक ही रहेगा तो उसे बोलेंगे अर्थ श्लेष। तो गाइस श्लेष अलंकार भी कवर हो चुका है। अगला जो अलंकार अब हम लोग कवर करने जा रहे हैं, ये करने जा रहे हैं वक्रोक्ति अलंकार। नाम से ही पता चल रहा है, जहाँ कहने वाला कहे गए शब्द का जानबूझकर कोई दूसरा अर्थ निकाले या व्यंग्यात्मक अर्थ लगाने लगे, उसे वक्रोक्ति अलंकार कहते हैं। वही अतिशयोक्ति वाली बात आ जा रही है गाइस, इसको समझना है, ठीक है। कैसे व्यंग कसने वाली बात है। उदाहरण, डार पर को प्रिय हरि तरु शाखा जाहू प्रिय मधुसूदन तेरो का काम। केशवदास की पंक्तियां हैं, यहाँ पर अर्थ को भी हमने थोड़ा सा स्पष्ट कर दिया है। घर के बाहर खड़े कृष्ण अपने नाम के लिए हरि और मधुसूदन शब्द का प्रयोग कर रहे हैं, जबकि घर के अंदर बैठी राधा उसका व्यंग्यात्मक अर्थ बंदर और भौरे से लगा रही हैं। तो गाइस समझ में आ गया, व्यंग कसा जा रहा है, अंदर से राधा जो है व्यंग कस रही है श्री कृष्ण पे, ठीक है। तो वक्रोक्ति अलंकार, कही हुई बात का दूसरा अर्थ निकालना। अलंकार सिद्धांतों के प्रेरणता जो है आचार्य भामह वक्रोक्ति वक्रोक्ति अलंकार को अलंकार की आत्मा तथा सम्राट मानते हैं, ठीक है। अलंकार सिद्धांतों के प्रणेता आचार्य भामह जो हैं वक्रोक्ति अलंकार को अलंकार की आत्मा व सम्राट मानते हैं। अभी जाओ मत लिखो, ठीक है, अभी जाओ मत लिखो, तो इसमें भी जो है थोड़ा भ्रांति हो रही व्यंग। अब इसमें जो है ना दूसरा अर्थ आप लोग ले सकते हैं, अभी जाओ मत, हमने क्या कहा, अभी जाओ मत लिखो, ठीक है। तो इसमें भी व्यंग कसा जा रहा है, तो इस तरीके से आप इसे समझ सकते हैं। अगला जो है गाइज पुनरोक्ति या वीप्सा अलंकार, वही बात को दोहराना। देखते हैं जहाँ पर एक शब्द लगातार दो बार आए तथा उनके अर्थ समान हो उसे पुनरोक्ति अलंकार कहते हैं। जहाँ पर एक शब्द लगातार दो बार आए तथा उनके अर्थ समान हो उसे पुनरोक्ति अलंकार कहते हैं। उदाहरण, धीरे धीरे फिर बड़ा चरण बाल की कोलियों का परागण, ठीक है ना। तो ये निराला जी की पंक्तियां हैं, वही बात को दोहराई जा रही है। फिर से समझिए, जहाँ पर एक शब्द लगातार दो बार आए, धीरे धीरे आ गया गाइस। अगला राम राम, चुप चुप और जा जा, कुछ इस तरीके का आएगा गाइस। इसी ट्रिक को आपको फॉलो करना है। अगर आप ये ट्रिक को फॉलो करेंगे तो बहुत आसानी से जो है गाइज आप अलंकारों को समझ जाएंगे, ठीक है। तो आगे जो है अब नेक्स्ट पार्ट में हम अर्थालंकार की बात करेंगे। शब्दालंकार में हम शब्दालंकार के जो पांच भेद हैं, अनुप्रास अलंकार, अनुप्रास अलंकार के पांचों भेद यानी कि दस अलंकार को कवर कर चुके हैं। और अर्थालंकार के सौ से अधिक भेद होते हैं। तो सौ से अधिक भेदों में को कवर करना तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन जितने भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट होंगे उन सभी को आपको कवर कराया जाएगा, ठीक है। और पूरा इसी तरीके से ट्रिक बेस कराया जाएगा। अगर आपके समझ में आ रहा है तो ज़रूर कमेंट करें आपको कैसा लग रहा है। अगर नहीं आ रहा है तो भी आप कमेंट के माध्यम से हमें बताएं, ठीक है। और गाइज़ एक और खुशखबरी है, बहुत जल्दी जो है हम लाइव क्लासेस भी यूट्यूब के माध्यम से स्टार्ट करने वाले हैं। और ये जो लाइव क्लासेस होंगी ये तीन सब्जेक्टों की होंगे, एक दिन में तीन क्लासेस हम इसको स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। जैसे उत्तराखंड एक क्लास होगी, एक क्लास हिंदी की होगी और एक क्लास जीएस पोर्शन का होगा। तो ये बहुत जल्दी जो है गाइज इसे स्टार्ट करने वाले हैं। अगर कोई सुझाव आप लोग देना चाहते हैं तो ज़रूर हमें दीजिए कमेंट के माध्यम से। Thank you guys.